जय हिंद फ्रेंड्स। आज हम लोग क्लास टेंथ की Mathematics की सीरीज में अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था टू variables में लीनियर इक्वेशंस कैसे सॉल्व की जाती है। मतलब दो अचर अगर दिए गए हों, दो चर दिए गए हों, तो फिर हमारा रैखिक समीकरण कैसे सॉल्व किया जाता है। अब हमने उसमें दो विधि देख ली थी, एक थी ग्राफीय विधि और दूसरी थी बीजगणित की अलजेब्रा की प्रतिस्थापन विधि, सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब हम तीसरे और लास्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, जो कि हमारा है विलोपन विधि या elimination method. विलोपन विधि या elimination method. इस मेथड में करते क्या हैं वो देख लेते हैं, पहले प्रोसेस देख लेते हैं, फिर हम उदाहरण से चीज़ों को समझते हैं। हमारी equation a one x plus b one y is equal to c one, दूसरी equation a two x plus b two y is equal to c two. ये दो इक्वेशन दी गई हैं। ठीक, विलोपन विधि या elimination method में क्या करते हैं, दोनों में से एक्स या वाई में से किसी एक को क्या करते हैं, हटा देते हैं। उस हटाने का तरीका जान लीजिए कि क्या होता है। पहली बात आपको ये ध्यान में रखना है कि y के जो मल्टीप्लायर है इसका सिंबल आपको देखना है, इसका चिन्ह। अगर दोनों प्लस में हैं तो आपको पहली बात तो अगर y को कर रहे हैं, y को हटा रहे हैं, y को एलिमिनेट कर रहे हैं, तो सबसे पहले क्या करते हैं, सिंबल ऑफ मल्टीप्लायर, या हिंदी में कहेंगे गुणांक का चिन्ह देखते हैं। चिन्ह अगर देखेंगे तो दो ही चिन्ह मिलेंगे, या तो दोनों के चिन्ह सेम हो, मतलब पॉजिटिव इसका भी हो पॉजिटिव इसका भी हो, या अपोजिट हो, मतलब एक का पॉजिटिव हो और दूसरे का निगेटिव। वो कोई भी हो सकता है, पॉजिटिव ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, निगेटिव ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। बस हमें ये देखना है कि जिस भी सिंबल, जिस भी हम एक्स या वाई में से जिसको भी हमें एलिमिनेट करना है, जिसका भी हमें विलोपन करना है, उसके मल्टीप्लायर का या उसके गुणांक का चिन्ह देखना। पहले चिन्ह देखना है, वैल्यू नहीं देखनी है। ठीक, अगर सेम है अपोजिट है, अगर सेम है तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट मतलब माइनस करना है, घटाना है। और अगर अपोजिट है तो ऐड करना है मतलब जोड़ना है। ये घटाना और जोड़ना किसका करना है? इक्वेशन का, ये ध्यान रखिएगा। मतलब इक्वेशन वन माइनस टू लिखेंगे या इक्वेशन वन प्लस टू लिखेंगे। ठीक? अब खाली चिन्ह देखने से मतलब नहीं है, अब आपको इसकी वैल्यू भी देखनी है। गुणांक का मान देखना है। यहाँ पर है बी वन, यहाँ पर है बी टू। अगर बी वन बी टू अलग अलग हैं तो इस इक्वेशन को वन वाले को बी टू से मल्टीप्लाई कर देना और इधर वाले को बी वन से मल्टीप्लाई कर देना। मतलब जो भी गुणांक हो गए उन उन गुणांक के अपोजिट इक्वेशन में एक दूसरे को मल्टीप्लाई करना है। अगर यहाँ पर बी वन है तो बी वन का मल्टीप्लिकेशन यहाँ होगा, अगर यहाँ पर बी टू है तो बी टू का मल्टीप्लिकेशन यहाँ होगा। जैसे ही करेंगे ये बन जाएगा बी वन बी टू, ये बन जाएगा B one B two. B one का मल्टीप्लिकेशन यहाँ भी होगा, बी वन का बी बी टू का मल्टीप्लिकेशन यहाँ भी होगा। सिमिलरली इसका मल्टीप्लिकेशन यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा। इसके बाद जोड़ या घटाना करके एलिमिनेट कर देंगे। ठीक, वो देख लेते हैं कैसे करते हैं, तो आपको बातें ज़्यादा समझ में आ जाएंगी। देखिए क्या करते हैं, एनसीईआरटी की अपनी बुक खोल लीजिए। ये है आपकी elimination method, विलोपन विधि। इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम का खोल लेंगे। 3.3.2 पॉइंट पर पहुंच जाएंगे हेडिंग पर। सीधे एग्जाम्पल से समझते हैं। ये क्या लिखा है, दो व्यक्तियों की आय का अनुपात नौ अनुपात एक है। रेशियो जो है इनकम का वो है नाइन बाई सेवन। उनके खर्चों का अनुपात चार बाई तीन है। ठीक है, यदि प्रत्येक व्यक्ति महीने में दो सौ रुपये बचा लेता है तो उनकी मासिक आय ज्ञात कीजिए। ठीक, तो मान लेते हैं आय एक्स और खर्च वाई। तो पहले व्यक्ति की आय नाइन एक्स हो जाएगी इनकम, और दूसरे की हो जाएगी सेवन एक्स। क्यों? क्योंकि इनका अनुपात अगर लेंगे nine x by seven x तो क्या आएगा, नाइन बाई सेवन, रेशियो यही आएगा। ठीक, ये आय है, इस वजह से हमने इसको ऐसे लिखा। खर्च फोर बाई थ्री, खर्च है वाई, तो खर्च पहले व्यक्ति का फोर वाई और दूसरे व्यक्ति का थ्री वाई। अब आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि प्रत्येक व्यक्ति महीने में दो हज़ार रुपये बचा लेता है, बचाएगा कब? जब आय अधिक हो और खर्च कम, तो आय में से खर्च को घटा देंगे। तो पहले व्यक्ति के लिए आय है नाइन एक्स और खर्च है फोर वाई, और वो कितना बचा रहा है? दो हज़ार। समीकरण एक, इक्वेशन फर्स्ट। दूसरा व्यक्ति, आय कितनी है? सेवन एक्स और खर्च कितना है? थ्री वाई, ये भी कितना बचा रहा है? दो हज़ार। क्वेश्चन में लिखा है कि प्रत्येक व्यक्ति मतलब पर पर्सन दोनों दो हज़ार रुपये बचा रहे हैं। अब देखिए, अगर सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना होता तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकालते, दूसरे इक्वेशन में जाकर पुट कर देते, तो बन जाता हमारा सब्स्टिट्यूशन मेथड। यहाँ पर क्या करना है? विलोपन करना है। विलोपन में मैंने क्या देखा, सपोज आपको y को कैंसिल करना है, y को क्या करना है? एलिमिनेट करना है, तो y के पहले गुणांक का चिन्ह देखिए, गुणांक का चिन्ह क्या बता रहा है? दोनों एक ही चिन्ह है, मतलब दोनों माइनस हैं। जब दोनों एक ही चिन्ह हो तो हम हम क्या करते हैं? घटाते हैं, ठीक है, क्योंकि प्लस को जब प्लस सिंबल से घटाएंगे तो माइनस बन जाएगा, तो प्लस माइनस जीरो बन जाएगा, ठीक। अब क्या करना है, अब इसके मल्टीप्लायर को देखिए, इधर है चार, इधर है तीन, तो इस इक्वेशन में, इक्वेशन नंबर टू में चार का मल्टीप्लाई कर दीजिए और इस इक्वेशन में थ्री का मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, equation first is multiplied by four and equation two is multiplied by three. ठीक, पहले मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। जब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, equation one is multiplied by three, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लायर है थ्री, तो थ्री का मल्टीप्लाई ऊपर होगा और यहाँ का मल्टीप्लायर फोर, फोर का मल्टीप्लाई नीचे होगा, मल्टीप्लाइड बाई। तो इक्वेशन वन को हम मल्टीप्लाई किए किससे, थ्री से, और इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई किए फोर से। जब कर देंगे मल्टीप्लाई तो क्या आएगा, चलिए मल्टीप्लाई कीजिए यहाँ पर थ्री से, तो twenty seven x minus twelve y is equal to छः हज़ार, और यहाँ पर फोर का मल्टीप्लाई कीजिए तो twenty eight x minus twelve y is equal to आठ हज़ार।
अब क्या कीजिए, ये सेम बन गया। अब इसको क्या कर दीजिए, अगर सेम चिन्ह एक ही है तो फिर क्या कर दीजिए, घटा दीजिए। घटाने पर इसके साइन बदल जाते हैं। अगर ये प्लस लिखा है तो ये क्या बन जाएगा, माइनस। ये माइनस लिखा है तो ये बन जाएगा प्लस, और ये प्लस है आठ हज़ार तो ये बन जाएगा माइनस। जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बन जाएगा ज़ीरो। सत्ताईस में से अट्ठाईस गया तो क्या बचेगा, माइनस एक, तो माइनस एक्स। और छः हज़ार में से आठ हज़ार सब्ट्रैक्ट हुआ तो क्या बचा, माइनस दो हज़ार। तो एक्स का मान क्या आया, दो हज़ार। अगर एक्स का मान दो हज़ार है तो वाई का मान क्या निकलेगा, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दीजिए। यहाँ पर पुट करते हैं सपोज फर्स्ट सेकंड में, तो एक्स का मान दो हज़ार लिखिए तो सात दूना चौदह, चौदह इधर जाएगा माइनस में हो जाएगा तो माइनस दो हज़ार, माइनस चौदह हज़ार इक्वेशन टू में लिख रखेंगे तो सात इंटू दो हज़ार minus three y is equal to दो हज़ार। तो ये सात दूना चौदह, चौदह इधर जाएगा तो माइनस में, तो minus three y is equal to दो हज़ार माइनस चौदह हज़ार, तो minus three y is equal to minus बारह हज़ार, तो वाई इज इक्वल टू क्या मिला, चार हज़ार। एक्स आय दो हज़ार और वाई खर्च चार हज़ार। अब अगर ऐसा है तो यहाँ पर पुट करके देखिए क्या ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है। यहाँ पर रखिए नौ दूना अट्ठारह और चार सते चार चौक सोलह, अट्ठारह माइनस सोलह दो हज़ार, मतलब इक्वेशन फर्स्ट सही है। यहाँ पर रखकर देखिए सात दूना चौदह और चार तीन बारह, चौदह माइनस बारह दो हज़ार, ये दोनों सही हैं। अब पूछा जाए व्यक्ति वन की आय, तो व्यक्ति वन की आय क्या थी, नौ एक्स, तो कितना हो गई, अट्ठारह हजार रुपए। व्यक्ति दो की आय पूछा जाए तो क्या था, सेवन एक्स, मतलब चौदह हजार रुपए। व्यक्ति वन का खर्च पूछा जाए तो खर्च कितना था, किस अनुपात में है, चार अनुपात तीन, तो चार इंटू चार सोलह हजार। और व्यक्ति दो का खर्च पूछा जाए तो क्या मिलेगा, तीन इंटू चार बारह हजार। ये आपका आंसर। ठीक, सत्यापन हमने पहले ही कर लिया इक्वेशन में रख करके। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। विलोपन विधि से किसी एक को भी आपको हटाना है, चाहे एक्स को चाहे वाई को, आंसर दोनों से एक ही आएगा।
ये इसका मेथड है, मेथड हमने आपको बता दिया। सीधे क्वेश्चन पर चलते हैं। विलोपन विधि का प्रयोग करके निम्न रैखिक समीकरण युग्म के सभी संभव हल ज्ञात कीजिए। पहला है two x plus three y is equal to eight, four x plus six y is equal to seven. Equation one, equation two. यहाँ पर क्या करना है, x को एलिमिनेट करना आसान है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर है चार और यहाँ पर है दो। अगर मैं इस इक्वेशन में दो का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये चार बन जाएगा। तो क्या लिखेंगे, इक्वेशन फर्स्ट को दो से गुणा करने पर तो क्या मिला, चार एक्स प्लस छः वाई, आठ दूनी सोलह। ठीक, फिर क्या मिला, four x plus six y बराबर सात। अब देखिए, वैसे तो देखा जाए तो ये इक्वेशन एक ही लिखी है, इसमें इन इक्वेशन में क्या है, a one by a two, b one by b two, लेकिन c one by c two के इक्वल नहीं है। और ऐसी इक्वेशन जब भी होती है तो उसका कोई भी हल नहीं होता, नो सोल्यूशन, ये आपको बता चुके हैं, जिससे आप कहते हैं कि असंगत हल। और यहाँ से आप लगा कर भी देख लीजिए, अगर मैं इसको इक्वेशन थ्री और इक्वेशन टू मैं माइनस करता हूँ, equation three minus equation two, तो थ्री में से टू को सब्ट्रैक्ट करूँगा तो ये जीरो आ जाएगा, और सोलह माइनस सात नौ। क्या कभी ये पॉसिबल है कि जीरो नौ के बराबर हो? कभी नहीं। इसका मतलब कि इसका कोई हल नहीं है, शायद यही आपको दिया गया है। ठीक, और यहाँ से देखा भी जाए तो ये दोनों इक्वेशन एक ही नज़र आ रही हैं। क्यों? क्योंकि दूसरी इक्वेशन में पहली इक्वेशन का दो गुना डिजिट लिखी है, बस सी वन सी टू अलग अलग है। ठीक, अगर सी वन सी टू भी इक्वल हो जाते तो इसके इनफाइनाइट हल हो जाते, मतलब रेखाएं क्या हैं, एक दूसरे के संपाती हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ रही हैं, कोइंसाइड कर रही हैं। ठीक, चलिए आगे क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये उदाहरण बोर्ड के एग्जाम में आपके ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंपटीशन में भी ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्या कह रहा है, दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर एक्स दो है तो संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक, इसको थोड़ा प्रैक्टिकली समझते हैं। अगर 24 लिखा है तो 24 को क्या लिखा जा सकता है, two into ten plus four. ऐसा हमने क्यों लिखा? क्योंकि जो टू है वो दहाई का अंक है, तो दहाई के अंक को दस से गुणा करेंगे। अगर यही लिखा होता एक सौ चौबीस तो मैं इसको कैसे लिख सकता था? एक गुणे सौ प्लस दो गुणे दस प्लस चार। इसको दस से मल्टीप्लाई क्यों किए? क्योंकि दो दहाई का अंक है। इसको सौ से मल्टीप्लाई कर क्यों किए? क्योंकि ये सैकड़े का अंक है, इस वजह से। ठीक, तो मान लेते हैं, लेट माना संख्या के इकाई का अंक यूनिट डिजिट एक्स है और दहाई का अंक क्या है, वाई। अगर दहाई का अंक वाई है तो संख्या क्या हो जाएगी? संख्या हो जाएगी टेन वाई प्लस एक्स। होगी या नहीं होगी? इसको इसी वजह से एग्जाम्पल दिए हैं आपको ताकि समझने में दिक्कत ना हो। जो भी दहाई का अंक होगा उसको 10 से मल्टीप्लाई करके इकाई के अंक को जोड़ देंगे तो हमें संख्या मिल जाएगी। एग्जाम्पल ये आपके सामने है। फिर संख्या के अंक पलटने पर, अंक पलटने पर क्या मतलब है कि इकाई को आप दहाई बना दीजिए और दहाई को इकाई। तो पहले इकाई कौन था? एक्स, अब वो दहाई बन जाएगा तो नई संख्या क्या हो जाएगी? नई संख्या। तो इकाई का अंक जो था एक्स वो अब दहाई बन गया, तो नई संख्या हो जाएगी दस एक्स प्लस वाई। पहली इक्वेशन क्या बनेगी? दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग कितना है? छाछठ। इन दोनों संख्याओं का एडिशन कर देंगे तो क्या मिलेगा? छाछठ। तो क्या लिखेंगे? दस एक्स प्लस वाई प्लस दस वाई प्लस एक्स बराबर छाछठ। तो ये क्या मिलेगा? ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह वाई इज इक्वल टू छाछठ। तो ग्यारह से डिवाइड करके इसको ये भी लिखा जा सकता है। ये इक्वेशन फर्स्ट है। कहीं कोई दिक्कत हो तो ध्यान दीजिएगा। ठीक, आगे क्या कह रहा, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है, अंकों का अंतर दो है। अब हमें नहीं पता कि x बड़ा है y, तो हम मान लेते हैं कि x बड़ा है, ये हम मान रहे हैं, ठीक है, हमें पता नहीं है कि क्या है बड़ा, तो माना x is greater than y, x बड़ा है, तो इनका अंतर क्या है? X माइनस वाई बराबर दो और x प्लस वाई बराबर क्या दिया है? छः। जोड़ना आसान है, घटा भी सकते हैं, x का ये इसके गुणांक बराबर हैं लेकिन चिन्ह बराबर नहीं, चिन्ह भी सेम है तो घटा दीजिए तो x कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये माइनस है ये प्लस, इनको जोड़ देंगे तो ये अपने आप कैंसिल हो जाएंगे। तो टू एक्स बराबर आठ, तो x बराबर चार। x का मान चार यहाँ पर रख दीजिए तो y का मान क्या मिला? दो।
अब x का मान चार था, y का मान दो है तो संख्या क्या हो जाएगी? इकाई का अंक मैंने चार माना था और y दहाई का अंक y तो संख्या क्या हो जाएगी? टू वाई प्लस एक्स, वो sorry, ten y plus x मतलब चौबीस। इसके अंक पलटिए तो क्या आएगा? बयालीस। दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? छाछठ। हमारी एक पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। और इकाई और दहाई के अंकों का अंतर कितना है? दो और चार का अंतर कितना है? दो। ये भी सेटिस्फाई हो रहा है। इसका मतलब कि संख्या क्या है? या तो चौबीस है या बयालीस है। दोनों आंसर आपके सही हैं। ठीक? बात समझ में आ गई? ये x ग्रेटर देन y है, इस वजह से 24 मिला। अगर y ग्रेटर देन x मान लेते तो आपको बयालीस मिलता। ठीक है? तो y ग्रेटर देन x मानकर आप निकाल लीजिए। चलिए, अब हम आते हैं अपने एक्सरसाइज पर। एक्सरसाइज बहुत ही आसान है। इस फ़र्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको कौन सा क्वेश्चन बता दूँ जो देखने में टफ लग रहा है, फोर्थ बताता हूँ आपको। फ़र्स्ट का फोर्थ क्या दिया है? X plus two plus two y by three is equal to minus one, x minus y by three is equal to three. ठीक, इक्वेशन फ़र्स्ट, इक्वेशन टू। यहाँ पर देखिए y का गुणांक, यहाँ पर y का गुणांक कितना है? टू बाई थ्री, और यहाँ पर कितना है? माइनस वन बाई थ्री। तो यहाँ पर क्या करते हैं, समीकरण दो में दो का गुणा करने पर दो को क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर मैं दो को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूँगा तो क्या मिलेगा, two x minus two y by three is equal to six. ये इक्वेशन थ्री बनी। इक्वेशन वन क्या है, x by two plus two y by three is equal to minus one. ये दोनों अपोजिट साइन के हैं और बाकी सब कुछ इक्वल है, तो इसको जोड़ दीजिए। जोड़ने पर साइन चेंज नहीं होंगे, जो प्लस है वो प्लस ही रहेगा और जो माइनस है वो माइनस ही रहेगा, हमें इसमें साइन चेंज नहीं होता। अब आप इसको क्या कर दीजिए, ये कैंसिल हो गए। टू एक्स में एक्स प्लस टू जोड़िए तो two x plus x by two is equal to छः माइनस एक। ठीक, तो क्या आया, दो दूना चार एक पाँच, फाइव एक्स बाई टू बराबर फाइव, तो एक्स बराबर दो।
X बराबर दो आपको मिल गया। जब x बराबर दो मिल गया तो ये दो जा कर के यहाँ पर पुट कर दीजिए, चाहे फर्स्ट में पुट कीजिए चाहे सेकंड में। अगर मैं फर्स्ट में पुट करता हूँ तो दो बटे दो क्या मिल जाएगा, वन, वन इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टू, तो लिख जाएगा two y by three is equal to minus two, तो y is equal to क्या मिलेगा, माइनस थ्री। एक्स बराबर टू और y बराबर माइनस थ्री, ये दोनों वैल्यू पुट करके देखिए कि दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई होती हैं या नहीं। यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, दो माइनस, यहाँ पर माइनस थ्री रखेंगे तो ये प्लस थ्री बन जाएगा, तीन और तीन कट जाएंगे, दो प्लस एक कितना आएगा, थ्री। हमारा आंसर सही है। अगर आंसर सही है इसका मतलब कि हम सही ट्रैक पर हैं। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड इनको सॉल्व कर लीजिएगा, या थर्ड को भी बता दूं, चलिए मैं थर्ड को भी बता देता हूं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, three x minus five y is equal to four, फिर लिखा है नाइन एक्स, टू वाई को उधर ले आया, फिर लिखा है सेवन। अब यहाँ पर क्या है, अगर आपको y को कैंसिल करना है तो y का गुणांक यहाँ पर क्या है, पाँच, तो यहाँ पर पाँच का मल्टीप्लाई कीजिए, और यहाँ पर y का गुणांक क्या है, दो, तो इस इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, six x minus ten y is equal to आठ, और पाँच से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ बचे पैंतालीस x minus ten y is equal to पैंतीस। दोनों एक ही सिंबल एक ही चिन्ह के हैं तो फिर क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए, तो ये कैंसिल, पैंतालीस माइनस छः माइनस उनतालीस एक्स और पैंतीस माइनस आठ कितना आया, पाँच और तीन सत्ताईस। ठीक, तो x का मान क्या निकला, छः दस आठ पैंतालीस, ठीक, तो x का मान कितना निकला, सत्ताईस बटे उनतालीस। ठीक, तो ये कितना मिल जाएगा, नौ बटे तेरह।
नौ बटे तेरह जा कर के फ़र्स्ट या सेकंड इक्वेशन में रखिए। तो तीन इंटू फ़र्स्ट में मैं लिख रहा हूँ नौ बटे तेरह minus five y is equal to चार। तो क्या निकला? नौ त्रिक सत्ताईस बटे तेरह माइनस चार is equal to five y. सत्ताईस माइनस बावन बटे तेरह is equal to five y. तो y is equal to क्या मिला? पच्चीस बटे तेरह इंटू पाँच। तो y मिला पाँच बटे तेरह। Y और x हमें मिल गया तो ज़रा वहाँ पर पुट करके देखते हैं कि ये सही है या गलत। ठीक? तो फ़र्स्ट इक्वेशन में पुट करके देखते हैं। फ़र्स्ट इक्वेशन में x की वैल्यू नौ बटे तेरह तो तीन इंटू नौ बटे तेरह माइनस पाँच इंटू पाँच बटे तेरह, नौ त्रिक सत्ताईस माइनस पच्चीस बटे तेरह। नहीं, गलत है ये। Three x minus five y is equal to four और nine x minus two y is equal to seven. हमने यहाँ पर टू का मल्टीप्लाई किया था तो तीन दूना छः और यहाँ पर मल्टीप्लाई किया था पाँच का तो तीन दूना छः माइनस दस आठ, ठीक है, ये हो गया three x minus five y. छः माइनस दस चालीस, पाँच सत्ते पैंतीस, एक सत्ताईस, तेरह ते उनतालीस। एक्स का मान नौ बटे तेरह। एक्स का मान अगर मैं नौ बटे तेरह रखता हूँ, नौ त्रिक सत्ताईस बटे तेरह माइनस चार।
Y बराबर निकलेगा माइनस पाँच बटे तेरह। Y का मान माइनस पाँच बटे तेरह। यहाँ पर पुट करेंगे माइनस पाँच बटे तेरह तो हो जाएगा पच्चीस। और सत्ताईस और पच्चीस, बावन बावन बटे तेरह चार, आपका चार इधर आ रहा है। यहाँ पर पुट करके देखते हैं तो नाइन इंटू नौ बटे तेरह माइनस टू माइनस पाँच बटे तेरह, नौ नवा इक्यासी इक्यासी बटे तेरह प्लस दस बटे तेरह, इक्यासी और दस इक्यानवे बटे तेरह तेरह सते इक्यानवे। इसका मतलब कि हमारा आंसर सही है। आंसर क्या क्या है? एक्स का मान है नौ बटे तेरह और वाई का मान है माइनस पाँच बटे तेरह। ठीक, इसका मतलब थर्ड वाला भी सॉल्व हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। कैलकुलेशन मिस्टेक मत कीजिएगा, ये थोड़ा अभ्यास का प्रश्न है कि आप प्लस माइनस में गलती ना करें, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है? सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, यदि हम अंश में एक भिन्न है, यदि हम अंश में एक जोड़ दें और हर में से एक घटा दें, तो मान लेते हैं लेट जो भिन्न है या फ्रैक्शन उसको मान लेते हैं एक्स बटे वाई। अंश में एक जोड़ दे रहे हैं और हर में एक घटा दे रहे हैं तो भिन्न एक बदल जाती है, एक मतलब one by one. Cross multiply कर दीजिए तो x plus one is equal to y minus one, तो x minus y is equal to minus two, equation first. फिर क्या कह रहा है, यदि हर में एक जोड़ दें तो एक बटे दो हो जाती है, तो हर में एक जोड़ दीजिए तो ये क्या हो जा रही है, एक बटे दो। Cross multiply two x is equal to y plus one, तो क्या मिला second equation, two x minus y equal to one. Y का कोफिशियंट क्या है, सेम है, एक ही साइन है, तो इक्वेशन वन माइनस टू कर दीजिए। वन माइनस टू करेंगे, ये cancel, minus x minus three, तो x बराबर थ्री। अगर x का मान थ्री है तो y का मान क्या मिलेगा, पाँच। चेक कर लीजिए, अगर भिन्न हमारी तीन बटे पाँच है तो क्या कह रहा, अंश में एक जोड़ दे, हर में एक घटा दें, तो एक जोड़िए जरा, तो चार बटे चार मतलब एक, पहली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। फिर क्या कह रहा, हर में एक जोड़ दें तो एक बटे दो हो जाती है, तो हर में एक जोड़ दीजिए, तीन बटे छः मतलब एक बटे दो। इसका मतलब कि आंसर हमारा सही है। जो भिन्न की वैल्यू है, फ्रैक्शन की वैल्यू है, वो क्या है, थ्री बाई फाइव। नेक्स्ट, आयु।
क्या कह रहा, पाँच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की सोनू की आयु की तीन गुनी थी। दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। नू, नूरी और सोनू की आयु कितनी है? तो मान लीजिए नूरी की आयु क्या है, एक्स, और सोनू की वाई। पाँच वर्ष पहले मतलब एक्स माइनस पाँच, वाई माइनस पाँच। कह रहा नूरी की आयु सोनू सोनू की आयु की तीन गुनी थी, सोनू की आयु की तीन गुनी, ये इक्वेशन फर्स्ट है। तो यहाँ से इक्वेशन क्या बनी, x minus three y is equal to minus दस, समीकरण एक। ठीक, फिर क्या कह रहा, दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी थी, तो दस वर्ष पश्चात मतलब x plus दस, टू वाई प्लस दस, तो क्या मिला, x minus two y is equal to ten. X का कोफिशिएंट सेम है तो हम घटा देते हैं, तो लिख देते हैं equation two minus equation one. तो लेफ्ट साइड का लेफ्ट साइड से घटाइए, राइट साइड का राइट साइड से घटाइए। तो टू पहले लिख दीजिए, इक्वेशन टू का left side minus equation one का लेफ्ट साइड, फिर इक्वेशन टू का left side minus equation one का लेफ्ट साइड। तो क्या हो जाएगा, एक्स और एक्स कैंसिल, ये हो जाएगा y is equal to बीस, मतलब सोनू की आयु बीस वर्ष है। तो एक्स वाई की वैल्यू बीस कहीं भी पुट कर दीजिए, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, पचास। ठीक, आप चेक भी कर लीजिए, नूरी की आयु पचास है और सोनू की आयु बीस वर्ष है। क्या कह रहा, पाँच वर्ष पहले नूर, पाँच वर्ष पहले इनकी पैंतालीस हो गई थी और इनकी पंद्रह, तो क्या तीन गुना है, तीन गुना है। दस वर्ष पश्चात इनकी हो जाएगी साठ और इनकी हो जाएगी बीस का तीस, तो क्या दो गुना का अंतर है? है, इसका मतलब सही है। ठीक, कोई दिक्कत? चलिए अंक वाले क्वेश्चन में चलते हैं। क्या कह रहा, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, तो मान लेते हैं संख्या, इकाई का अंक एक्स, दहाई का अंक वाई, इनका योग करेंगे तो बता रहा नौ, समीकरण वन। अंकों का योग क्या है, नौ। इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है। संख्या निकाल लेते हैं, संख्या क्या हो जाएगी, दहाई के अंक में दस का मल्टीप्लाई करके इकाई का अंक जोड़ दीजिए। अंकों को पलटने पर अंकों को पलटने का क्या मतलब है कि जो इकाई का अंक था उसको दहाई का बना दीजिए और दहाई का इकाई का। तो अगर x यहाँ आएगा, y यहाँ जाएगा तो संख्या क्या हो जाएगी? दस एक्स प्लस वाई। अब क्या कह रहा कि अंकों को पलटने पर इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, तो इसका नौ गुना तो नौ ten y plus x is equal to संख्या के पलटने पर बनी संख्या का दो गुना दस एक्स प्लस वाई। तो क्या हुआ? ये इक्वेशन टू, इसको सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा दस नवाई नब्बे, नब्बे माइनस टू अट्ठासी वाई, और ये हो जाएगा नौ एक्स माइनस बीस ग्यारह x is equal to zero. तो ये हो जाएगा eight y minus x is equal to zero. यह है समीकरण दो। हमें चूंकि विलोपन विधि से ही सॉल्व करना है तो फिर यहाँ पर जाकर के इसको ऐसे लिख लीजिए, x प्लस वाई बराबर नौ, फिर है माइनस एक्स प्लस आठ y is equal to zero. जोड़ दीजिए तो nine y is equal to नौ, तो y is equal to one. अगर y बराबर वन है तो x बराबर क्या निकलेगा? आठ। तो संख्या क्या बन जाएगी? अट्ठारह। संख्या क्या हो जाएगी? अट्ठारह। Ten y plus x check कर लेते हैं। इसका अंक पलटने पर पहली बात तो इनके अंकों का योग क्या है? नौ। तो अट्ठारह के अंकों का योग वन प्लस एट क्या है? नौ। समीकरण इक्वेशन फर्स्ट सेटिस्फाई हो रही है। दूसरा इनके अंकों को पलट देते हैं, क्या हो जाएगा? अट्ठारह का उल्टा इक्यासी। अब क्या कह रहा कि इक्यासी का दो गुना और अट्ठारह का नौ गुना बराबर है। तो जरा देखिए बराबर हैं, अठारह नवैया एक सौ बहत्तर, अठारह नवैया एक सौ बासठ और इक्यासी इंटू दो करेंगे तब भी आएगा एक सौ बासठ। इसका मतलब कि हमारा आंसर सही है। तो इसमें संख्या क्या हो जाएगी? अट्ठारह। कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर क्या है? फोर्थ नंबर ये है कि मीना दो हज़ार रुपये निकालने के लिए एक बैंक गई। उसने खजांची से पचास रुपये सौ रुपये नोट देने के लिए कहा। मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। बताइए कि उसने पचास रुपये और सौ रुपये के कितने नोट प्राप्त किए। तो मान लीजिए पचास रुपये के नोट कितने हैं? एक्स, और सौ रुपये के नोट कितने हैं? वाई।
तो नोटों की संख्या कितनी है? पच्चीस। इक्वेशन फ़र्स्ट। अगर मैं इसकी वैल्यू निकालूं, ये तो संख्या है, नोटों का जो रुपए में वैल्यू है वो कितना है? पचास रुपए को एक नोट की वैल्यू से संख्या से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पचास एक्स प्लस सौ वाई इज इक्वल टू कितना है टोटल? दो हज़ार। ऐसा क्यों किए? सीधी सी बात यह है, अगर आपके पास पचास के दो नोट हैं तो आपके पास टोटल कितने रुपए हैं? सौ रुपए। तो वही चीज़ हमने किया है। पचास एक नोट की वैल्यू है इनटू नंबर ऑफ़ नोट्स, फिर सौ एक नोट की वैल्यू है इनटू सौ के कितने नोट हैं वो, इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें दो हज़ार रुपये मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसने बैंक से दो हज़ार का ही निकालना है। अब क्या कीजिए, इस पूरे इक्वेशन को पचास से भाग कर दीजिए, तो x पर यहाँ पर लिख लीजिए समीकरण दो को पचास से भाग करने पर, तो क्या मिला? X plus two Y चालीस, और ऊपर वाली इक्वेशन क्या थी? X plus Y बराबर पच्चीस। घटा दीजिए, घटाए क्यों? ताकि x विलोपित हो जाए, एलिमिनेट हो जाए। तो टू वाई में से y गया y, और चालीस में से पच्चीस गया पंद्रह। इसका मतलब कि सौ के कितने नोट हैं? पंद्रह। तो x मतलब पचास के नोट कितने होंगे? दस। तो पचास के दस नोट कितने बने? पाँच सौ। और सौ के पंद्रह नोट कितने बने? पंद्रह सौ। तो टोटल हमारे पास कितने हो गए? दो हज़ार। हमारा आंसर सही है। ठीक, बात समझ में आ रही है? कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछते रहिएगा। लास्ट क्वेश्चन ये है कि किराए पर पुस्तकें देने वाले किसी पुस्तकालय का प्रथम तीन दिनों का नियत किराया है, उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। ये वही ऑटो वाला सवाल है। सरिता ने सात दिनों तक एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपये अदा किए, जबकि सूसी ने एक पुस्तक पाँच दिनों तक रखने के इक्कीस रुपये अदा किए। तो मान लीजिए नियत किराया वो एक्स है, ये ध्यान रखिएगा, नियत किराया तीन दिनों के लिए है, तीन दिनों के लिए, और तीन दिन के बाद इसके लिखा ना, उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन, उसके बाद तीन दिन के बाद पर डे, पर डे का मतलब एक दिन का किराया मान लेते हैं वाई है।
तो ये सात दिनों के लिए, सात दिनों के लिए कितना दिए? सत्ताईस। तो सात में से तीन दिन तो फिक्स किराए के हो गए और चार दिन पर डे वाले किराए के। इस टोटल को मिलाकर इन्होंने सत्ताईस दिए। किसने? सरिता ने। और सूसी ने क्या किया? पाँच दिन पाँच दिन में से तीन दिन तो एक्स ले गया, बचे दो दिन। दो दिन के उन्होंने कितने दिए? इक्कीस। इक्कीस, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए। एक्स एक्स है, यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो four y minus two y y सत्ताईस में से इक्कीस सब्ट्रैक्ट कीजिए तो क्या बचा? छः। तो वाई बराबर तीन। वाई बराबर तीन किसी भी एक इक्वेशन में जाकर के पुट कर दीजिए। तो टू वाई, मैंने इक्वेशन टू में पुट किया तो two y is equal to क्या मिला? अट्ठारह, sorry, x plus two into three is equal to twenty one, तो x is equal to twenty one minus two six, तो एक्स बराबर पंद्रह। निकाल कर देख लीजिए। सरिता ने कितने दिन रखा? सात दिन। तो सात दिन में से तीन दिन का किराया तो पंद्रह रुपये हो गया और चार दिन इस पर डे क्या कितना किराया लग रहा? तीन रुपए, तो चार दिन का किराया हो गया बारह। तो टोटल सरिता ने कितने दिए? सत्ताईस। सूसी का निकाल कर देख लीजिए। पाँच दिन रखा सूसी ने तो प्रथम तीन दिन का किराया तो नियत किराया है पंद्रह रुपया और पाँच दिन में से तीन दिन चले गए, बचे कितने? दो दिन। और दो दिन का पर डे किराया लगेगा तो कितना लगेगा? छः। तो पंद्रह और छः इक्कीस, सूसी को इक्कीस रुपये अदा करने। ये हमारा आंसर है। नियत किराया है पंद्रह और पर डे किराया है तीन रुपये पर डे। ठीक, आज के लिए हमारा ये टॉपिक खत्म हुआ। इसी के साथ ये चैप्टर भी खत्म हो गया। प्रैक्टिस करते रहिएगा, कहीं कोई डाउट हो पूछते रहिएगा। सिर्फ और सिर्फ अभ्यास की बात है। अब हम जो भी क्वेश्चन पढ़ेंगे, अगर हमें ये नहीं दिया रहेगा कि हमें किस विधि से सॉल्व करना है, तो आपको जो आसान लगे, या तो elimination method या substitution method. Generally elimination method ही आसान पड़ता है, तो इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। किसी भी तरीके से जाइएगा, आंसर सेम निकलेगा। आंसर क्रॉस चेक जरूर कीजिएगा कि आपका आंसर सही है या गलत। अगर वो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, समीकरण को सेटिस्फाई कर रहा है, तो आपका आंसर सही है। अगर समीकरण को संतुष्ट नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब कि आंसर आपका गलत है। आंसर गलत है तो दो ही पॉसिबिलिटी हो सकती हैं, या आपने इक्वेशन सही नहीं बनाई, या आपने इक्वेशन को सॉल्व करने में, मतलब प्लस माइनस करने में आपने गड़बड़ की। प्लस होने पर साइन चेंज नहीं होते, माइनस होने पर साइन चेंज हो जाते हैं। प्लस का माइनस बन जाता है और माइनस का प्लस बन जाता है। ठीक, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो अगले टॉपिक पर हम अगले चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए खूब मेहनत कीजिए, खूब पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद।